indianbikesdriving3d का फाइनली गाइस आ चुका है NEW UPDATE और इस NEW UPDATE के अंदर ऐड हो चुकी है बहुत सारी चीजें, आप यहां पर देख सकते हो। तो आज हम देखेंगे top 10 new changes in NEW UPDATE of indianbikedriving3d। साथ में गाइस जो न्यू चीजें ऐड हुई हैं इन सभी का चीट कोड क्या है ये भी आपको आज की इस वीडियो में पता चलने वाला है और कुछ सीक्रेट चीट कोड भी आए हैं जिनके बारे में मैं वीडियो में आगे बताऊंगा और RGS टूल के कौन से नए फीचर आए हैं, कौन से नए चीट कोड है वो भी इस वीडियो के अंदर आपको पता चलने वाला है। और हाँ गाइस ये जो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा तो ये सारी चीजें आपको गेम को अपडेट करने के बाद ही देखने के लिए मिलेंगी। तो फटाफट पहले प्ले स्टोर पर जाओ, गेम को अपडेट कर लो जो कि 24 एमबी का अपडेट है। चलो आओ मैं बताता हूँ इस NEW UPDATE के अंदर क्या क्या चीजें ऐड हुई हैं। ओके तो गाइस बात करें पहले चेंजेस की तो यहाँ पर NEW UPDATE आने के बाद में हमारे हाउस के अंदर कोई भी छोटी बड़ी चेंजेस नहीं हुई है, जैसा पहले था सेम वैसा ही है। तो चलो अब मैं आपको दिखाता हूँ अपडेट की गाइस पहली चेंज। ओके तो गाइस जैसे आप एयरपोर्ट आओगे, अपडेट आने के बाद में यहाँ पर जो एयरपोर्ट की जो जमीन थी ना, पहले पत्थर पड़ा हुआ था लेकिन उसको हटा के पूरा एयरपोर्ट मट्टी का कर दिया है गाइस। ऊपर की वीडियो की क्लिप में आप देख सकते हो ओल्ड एयरपोर्ट कुछ ऐसा दिखा करता था गाइस, मतलब कि कितना मस्त दिख रहा है, और NEW UPDATE आने के बाद में एयरपोर्ट कुछ ऐसा हो चुका है। तो गाइस आप एक बार मुझे कमेंट करके बताओ आपको पहले वाला एयरपोर्ट मतलब कि पहले वाली एयरपोर्ट की जमीन अच्छी लगती थी या NEW UPDATE की एयरपोर्ट की जमीन अच्छी लग रही है, एक बार कमेंट करके जरूर बताना। वैसे देखा जाए तो यार ये भी इतना बुरा नहीं है, बट ऐसे लग रहा है कि यहाँ पर मट्टी मट्टी हो रहा है पूरा, बट कोई ना। चलो बढ़ते हैं गाइस अगले चेंजेस की तरफ। सेकंड चेंजेस देखकर तो गाइस सच में आपका दिमाग खराब होने वाला है। आपको निकालना है अपना फोन और एक चीट कोड डायल करना है जो कि है 3005, और जैसे ही डायल करोगे आपके गेम के अंदर आ जाएगी न्यू निसान जीटीआर। जी हाँ गाइस, NEW UPDATE के अंदर ऐड हो चुकी है न्यू कार जो कि है निसान जीटीआर। आप इसको कलर वगैरह भी कर सकते हो, येलो, ग्रीन, ब्लू और यहाँ पर रेड वगैरह, और कलर करने के बाद कितनी मस्त लग रही है ब्लैक में देखो। और मैं आपको इसका टेस्ट ड्राइव भी लेकर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखो चलाने में आपको एक नंबर मजा आने वाला है। तो इसको आप चीट कोड से मंगा सकते हो जो कि मैंने इसका चीट कोड आपको ऑलरेडी बता दिया। बट ये अबे अबे भाई रोड पे क्या कर रहा है तू, जुरासिक पार्क से किसने छोड़ दिया तुझे? और गाइस इसका देखो स्पीडोमीटर भी काम कर रहा है न्यू निसान जीटीआर का। तो आपको ये कार कैसी लगी, इसके लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है। तो चलो बढ़ते हैं गाइस अगले चेंजेस की तरफ। ओके जो गाइस थर्ड चेंजेस है भाई एक नंबर खतरनाक चेंजेस होने वाला है। तो आपको निकालना है अपना फोन और जाना है RGS टूल के अंदर, और RGS टूल के अंदर जो मैं लिख रहा हूँ वही टाइप करना है, H E L I heli आपको टाइप करना है, ओनली हेली। और जैसी हेली टाइप करोगे तो आसमान के अंदर हेलीकॉप्टर उड़ने लगेंगे गाइज। ये RGS टूल का बिल्कुल NEW UPDATE के अंदर नया फीचर आया है। यहाँ पर देख सकते हो आसमान में ऑटोमेटिक हेलीकॉप्टर आकर उड़ने लगे। बस आपको RGS टूल के अंदर पूरा भी लिख दोगे ना हेलीकॉप्टर, जब भी आसमान के अंदर हेलीकॉप्टर आ जाएंगे, या आपको ओनली हेली लिख दोगे एच ई एल आई, जब भी आसमान के अंदर काफ़ी सारे हेलीकॉप्टर गाइस आकर उड़ने लगेंगे। तो ये बिल्कुल RGS टूल का नया फीचर था। आपको कैसा लगा? देखो वो उड़ रहा है भाई, मैं इसको मारने का ट्राई कर रहा हूँ, बट यार ये फूड नहीं रहा गाइस। ये देखो मैं कितने शॉट मार रहा हूँ बट इसको कुछ भी नहीं हो रहा। और गाइस अगर आप RGS टूल के अंदर लिखते हो जेट और आसमान के अंदर काफी सारे जेट आ जाएंगे, बट ये वाला जेट वाला फीचर काफी ज्यादा पुराना है गाइस, बहुत पहले आया था अपडेट में, बट हेलीकॉप्टर वाला नया आया है। देख सकते हो कितने सारे हेलीकॉप्टर उड़ रहे हैं। तो ये फीचर कैसा लगा ये भी बताना कमेंट करके। चलो बढ़ते हैं अगले फीचर की तरफ। ओके तो गाइस जो चेंजेस नंबर फोर है थोड़ा शॉकिंग चेंजेस है, आपको सुनकर बुरा लगेगा। गाइस यहाँ पर पहले अपना शोरूम हुआ करता था, लेकिन यहाँ से शोरूम को रिमूव कर दिया है। पता नहीं अपडेट के अंदर यार शोरूम को क्यों रिमूव किया। अब यहाँ पर मैं RGS टूल के अंदर लिखता हूँ कार बाय, तो यहाँ पर ना शोरूम के अंदर कार आ जाती थी, ये वाला चीट कोड काम करता था। लेकिन अभी यहाँ पर शोरूम गायब हो चुका है गाइज, पूरा रिमूव कर दिया, उसकी जगह पे यहाँ पर डाल दिया कंस्ट्रक्शन एरिया। तो चलो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा कंस्ट्रक्शन एरिया ऐड हुआ है। आप यहाँ पर जैसी आओगे, आने के बाद में गाइस यहाँ पर देखोगे तो यहाँ की जो बिल्डिंग है ना वो बन रही है, मतलब कि इसका नाम ही कंस्ट्रक्शन एरिया है, तो यहाँ की मतलब काम चल रहा है। और यहाँ पर रेता, सीमेंट, बजरी और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, सीमेंट के कट्टे तक पड़े हुए हैं गाइज। और यहाँ पर आप आओगे तो देख सकते हो छोटी सामने दो बिल्डिंग्स भी बनी हुई हैं। इसके अलावा यहाँ पर चारों तरफ वेरीगेटर लगे हुए हैं, मतलब कि वेरीगेटर तो नहीं, मतलब कि टायर पड़े हुए हैं। देख सकते हो कितने सारे टायर ही टायर हैं। यहाँ पर आप आकर मतलब कि गाड़ी वगैरह घुमा सकते हो, अगर आपको गाड़ी चलानी नहीं आती तो यहाँ पर गाड़ी घुमा के सीख सकते हो। देख सकते हो पूरा कितना रोटेशन में इसको बनाया है। इसके अलावा देखो यहाँ पर गाइस कंस्ट्रक्शन एरिया में यहाँ पर दो नहीं तीन बिल्डिंग भाई बन रही है और कितना सारा यहाँ पर मतलब कि रेता वगैरह पड़ा हुआ है। एक बार इस बिल्डिंग के ऊपर चल के देखते हैं यार, इसके ऊपर है क्या। अबे ऊपर तो चल रहे नुबड़े। ओके यहाँ पर अरे भाई प्लेयर भी नहीं अटक रहा सीढ़ियों पे चलने में, मतलब कि मस्त है यार। पहले क्या होता था ना सीढ़ियों पे अटक अटक के चलता था, बट ये वाला जो एरिया है ना इस पर मस्त भाग रहा है। देखो अपना प्लेयर। और गाइज मैं आपको एक बार ऊपर जाकर दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो सामने सीमेंट के कट्टे रखे हुए हैं। ओके यहाँ पर एक बार ऊपर भी चल के देखते हैं ऊपर क्या है। ओके यहाँ पर तो शायद कुछ भी नहीं है। अरे नहीं, एक, एक फ्लोर और है। ओके एक फ्लोर और है। यहाँ से अगर गाइज नीचे का देखें तो भाई सब कुछ दिख रहा है, पूरा कंस्ट्रक्शन एरिया दिख रहा है, मतलब कि कितना मस्त लग रहा है। वेट, वहां पर वो एनपीसी क्या कर रहा है? मतलब कि ये कंस्ट्रक्शन एरिया उसी का है क्या? रुको उधर का एरिया भी देखने के लिए चलते हैं। वहां पर एनपीसी भी खड़ा हुआ है। वेट भाई ये गिरेगा, ये गिरेगा। ए देख कितनी दूर गया है टकला। चलो ऊपर यहाँ पर टंकी रखी हुई है गाइस, और ऊपर ये पता नहीं कैप्सूल किसके गैस वगैरह के कैप्सूल है क्या, वो खड़ा है एनपीसी। और एक मिनट कितनी सारी लाइटें लगी हुई हैं यार कंस्ट्रक्शन एरिया में, ये काम करती हैं क्या? एक मिनट, ये तो नाइट मोड करने के बाद ही पता चलेगा ये मतलब लाइटें जलती हैं क्या। रुको नाइट करता हूँ मैं। अरे यार ये लाइटें तो काम ही नहीं कर रही गाइस, लगता है NEW UPDATE जो आएगा ना अगला वाला उसमें काम करेंगी। और गाइस जो अपने गेम के अंदर जेसीबी है वो भी नेक्स्ट अपडेट के अंदर काम करने वाली है कंस्ट्रक्शन एरिया पे, मतलब कि उससे हम खुदाई वगैरह कर सकते हैं यहाँ पर आने के बाद में। तो यार आपको नहीं पता था तो मैंने आपको बता दिया। चलो बढ़ते हैं अगले चेंजेस की तरफ।
ओके, जो पांचवा चेंजेस होने वाला है गाइस वो होने वाला है बाइक से रिलेटेड। आपको निकालना है फोन और डायल करना है फोर डबल जीरो। आपके सामने आ जाएगी जेड एस टेन आर जो कि पहले भी आती थी बट गाइस इसका मॉडल पूरा चेंज कर दिया है, पूरी बाइक को यहाँ पर चेंज कर दिया है। ऊपर देखो गाइस ओल्ड यहाँ पर जेड एस टेन आर है और नीचे देखो ये नए अपडेट की नई जेड एस टेन आर है। मतलब कि यार ओल्ड वाली भी ठीक थी, ओल्ड वाली के पीछे नंबर प्लेट नहीं थी, बट जो नई वाली Z S ten R add हुई है ना उसके पीछे देखो यहाँ पर नंबर प्लेट भी है। और इसके साइलेंसर के नीचे से ना पता नहीं देखो साइलेंसर इसका देखो नीचे से जमीन दिख रही है भाई। तो गाइस नई वाली जेड एक्स टेन आप, आपको कैसी लगी बताना। इसके अलावा गाइस जो हमारी छठी चेंजेस होने वाली है वो भी हमारी बाइक से रिलेटेड ही है। आपको चीट कोड डालना है बारह दस और जैसे डालोगे आपके सामने आ जाएगी केटीएम जो कि पहले भी आती थी बट NEW UPDATE आने के बाद में इसका पूरा मॉडल चेंज कर दिया है गाइज। इसकी भी आपको मैं यहाँ पर दो क्लिप दिखा रहा हूँ। ऊपर की जो क्लिप है वो ओल्ड वाली यहाँ पर केटीएम की जो कि पहले अपडेट में थी और नीचे वाली यहाँ पर देख सकते हो जो अभी NEW UPDATE के अंदर केटीएम ऐड हुई है, पूरा नया मॉडल है गाइज। और इसको आप चाहे तो यहाँ पर कलर वगैरह भी कर सकते हो और कलर करने के बाद में नीचे के व्हील्स के चेंज होते हैं। और एक बार गाइज मैं इसको न्यू केटीएम को चलाकर भी आपको दिखा देता हूँ। पीछे प्लेट पे यार इंडिया लिखा होना चाहिए था यार, I love my India guys, एक बार कमेंट कर दो आई लव माई इंडिया. पीछे प्लेट पे कुछ नहीं लिखा, चलो कोई ना। बाकी इसका स्पीडोमीटर यहाँ पर काम नहीं कर रहा, जीरो का यहाँ पर इसका वो दिखा रहा है। बाकी गाइस अगले चेंजेस की तरफ बढ़ते हैं, वो भी एक बाइक है जिसका नया मॉडल आया है, मैं आपको दिखाता हूँ। ओके गाइस जो साथ में चेंजेस होने वाला है आपको निकालना है मोबाइल और डायल करना है ग्यारह नब्बे, मतलब कि इलेवन नाइनटी जैसे डायल करोगे आपके सामने आ जाएगी केटीएम और जो कि NEW UPDATE के अंदर ये भी पूरी केटीएम चेंज हो चुकी है गाइज। मतलब कि पहले अपडेट के अंदर अलग थी, अभी यहाँ पर अलग हो चुकी है। और इस वाली केटीएम को आप कलर वगैरह भी करना चाहोगे ना, इस केटीएम पर आप कलर वगैरह नहीं कर सकते, यहाँ पर देख सकते हो। तो ये कुल मिला के तीन बाइक थी जिनके मॉडल चेंज हुए हैं और मैंने तीनों के बारे में आपको बता दिया, दो केटीएम और एक जेड एक्स टेन आर. और हाँ गाइज ये थे आज के NEW UPDATE के टॉप सेवन न्यू चेंजेस के बारे में जो कि मैंने आपको बता दिया। और हाँ गाइज यार मैंने आपको कंस्ट्रक्शन एरिया की लोकेशन अभी तक नहीं बताई, उसकी लोकेशन और बता देता हूँ। तो गाइज सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको घर से निकलना है। घर से निकलने के बाद में यहाँ पर मैं आपको कंस्ट्रक्शन एरिया की लोकेशन बता रहा हूँ, बस ध्यान से देखना, ठीक है। जहां पर गाइज आप सभी को पता होगा पहले शोरूम था, वहीं पर एग्जैक्ट लोकेशन पे कंस्ट्रक्शन एरिया है। अगर आपको शोरूम की भी लोकेशन नहीं पता थी तो आपको देख लो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन एरिया की लोकेशन। आपको सीधा घर से बैक साइड में जाना है और जैसे ही जाते जाओगे यहाँ पर आपको रैम साइड के साइड में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कंस्ट्रक्शन एरिया। बट यार शोरूम को पता नहीं क्यों रिमूव कर दिया, इतना मस्त शोरूम था। और ये रहा गाइज आपका कंस्ट्रक्शन एरिया जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। बाकी गाइज ये थी आज की न्यू वीडियो। और हाँ गाइज आपको अपडेट में सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी न्यू, मतलब के आ, कार या आपको कंस्ट्रक्शन एरिया या बाइक, जो भी चीज़ लगी हो कमेंट करके बताना। और हाँ वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी गाइज मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Love you all.